मध्य प्रदेश में आज Voting है और ऐसे में सभी की निगाहें मध्य प्रदेश में तमाम 230 विधानसभा सीटों पर है कि आखिर कौन जीतेगा, कौन हारेगा। लेकिन कुछ विधानसभा सीटें ऐसी हैं जिन पर विशेष नजर है और उनमें से एक सीट आप समझ ही गए होंगे जो पीछे आप देख रहे हैं, नरेंद्र सिंह तोमर, उनकी सीट को लेकर है, क्योंकि यह सीट शुरुआत से ही चर्चाओं में बनी हुई है और खासकर नरेंद्र सिंह तोमर भी चर्चा में बने हुए हैं। चुनाव को लेकर के तो है ही, लेकिन साथ ही साथ उनके बेटे का वीडियो वायरल हुआ था, उसे लेकर के भी चर्चा में रहे। लेकिन आज मध्य प्रदेश की dimani vidhan sabha सीट पर जहां से नरेंद्र सिंह तोमर खड़े हुए हैं, वहां से कुछ ऐसी खबरें आ गईं जिन्हें सुनने के बाद लोग ये कहने लगे हैं, क्या नरेंद्र सिंह तोमर को सता रहा है हार का डर? क्योंकि वहां पर कुछ इस प्रकार की घटनाएं हो गई हैं कि मतदाताओं को उनके मत का प्रयोग करने से रोका गया है, उन्हें रोका गया है कि वो मतदान केंद्र तक न पहुंच पाए। ऐसे में लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि क्या कर रहा था वहां पर पुलिस प्रशासन और क्या कर रहा था चुनाव आयोग। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. सभी से एक अपील है कि Saral Talk को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। तो हम बात कर रहे थे नरेंद्र सिंह तोमर की dimani vidhan sabha सीट की। सुबह सात बजे से ही मतदान की शुरुआत हो गई थी और ऐसे में खबरें आना चालू हो गई थी दिमनी से, क्योंकि दिमनी एक ऐसी सीट है जो हॉट सीट है जिस पर सबकी निगाहें हैं, क्योंकि केंद्रीय मंत्री सांसद morena के Narendra Singh Tomar वहां से खड़े हुए हैं और सुबह के समय से ही वहां पर खबरें आने लगी थी कि मतदाताओं को रोका जा रहा है, गोली की खबरें आई और साथ ही साथ खबरें आई कि वहां पर मत को प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है, वोटर्स को रोका जा रहा है। ऐसे में लोगों ने सोचा कि पुलिस प्रशासन वहां पर कुछ करेगा, लेकिन खासा पुलिस के इंतजाम नहीं दिखाई दिए। लोगों में डर जो है अंदर से सता रहा था कि वो मत जो मतदान केंद्र तक जाएंगे तो किसी भी प्रकार की हिंसा उनके साथ ना हो जाए, किसी भी प्रकार की घटना उनके साथ ना हो जाए। ये डर के साथ लोग वोट का प्रयोग कर रहे थे, क्योंकि कुछ सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियो वायरल हुए हैं जिन्हें देखने के बाद और सुनने के बाद आप भी यही कहेंगे, क्या नरेंद्र सिंह तोमर हारने वाले हैं, उन्हें हार का डर सता रहा है, इसीलिए वहां पर मत को प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि मीडिया में जो खबरें आ रही हैं, जो खबरें दैनिक भास्कर के माध्यम से अगर हम बात करें तो खबरें सामने इस तरह की आ रही हैं कि मत को प्रभावित करने की वहां पर कोशिश की गई है और ऐसा नरेंद्र सिंह तोमर के दबाव के चलते हुआ है। साफ तौर पर हम आपको सबसे पहले एक वीडियो दिखाते हैं जहां पर नौसेना में जो जवान काम करता है उसके साथ एक घटना होगी। जरा वीडियो आप भी देख लीजिए, उसे देखने के बाद आप भी कहेंगे कि वहां पर किस प्रकार की घटनाएं जो है दिमनी में की गई हैं, दिमनी में हो रही थी।
देखो ये नहीं मार देंगे।
ये यानी ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और इसमें मार दी गई है।
ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, इनमें इनके साथ ये घटना हुई है। ये बोट डाल करके आ रहे थे और बाद में इनको पीट दिया गया वहां पर, इनकी नाक से खून बह रहा है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर।
एक आदमी है,
देखो ये यानी एक मार दी है।
सेना का आदमी है।
ये यानी ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और इसमें मार दी गई है।
मैं बोलता हूँ, वो मैं भारतीय नौसेना में कार्यरत अरुण कुमार शर्मा हवलदार, मैं वहाँ से अपना मत डाल के आ रहा था। उसके बाद गांव के कुछ जो तोमर दबंग हैं उनमें से ये कोक्सी लंबर के हैं दो तीन लड़के, इन्होंने आकर के धोखे से मेरे ऊपर अटैक किया है, लाठी चलाई है, किसी ने पत्थर मारा है, जो आप देख सकते हो मेरी हालत, मेरा ब्लड आ रहा है कंटिन्यू वो हो रहा है। इन्होंने दादागिरी कर रहे हैं, ना तो रास्ते में किसी को निकलने दे रहे हैं, ना वोटिंग डालने दे रहे हैं। और मॉर्निंग से इन्होंने सुबह से फायरिंग किया है, ठीक है, फायरिंग किया है इन्होंने। उसके बाद में कहीं वोट नहीं डालने दे रहे, पुलिस प्रशासन भी इधर उधर ही टाइम पास ही कर रहा है। वहाँ पे सही तरीके से जो हमें सुरक्षा मिलनी चाहिए वो सुरक्षा हमें मिल नहीं पा रही है। क्या हो तो देखो, ये भी मेरे लगी हुई है लाठी वगैरह यहाँ पे लगी है। और मेरे आ, सुबह मॉर्निंग में भी एक बंदे को हमारे को चोट लगी है, वो भी जाकर भी जिला अस्पताल morena रेफर किया गया है उसको।
केवल सेना के जवान के साथ ही नहीं बल्कि बुजुर्ग महिला के साथ भी इस प्रकार की घटना हुई है, उनके हाथ में चोट लग गई। स्क्रीन पर जरा देख लीजिए आप ये वीडियो भी।
कौन देखिए तुमने मारो?
मन सुबह आके ने लट गया वह माता गिड़िया गाँव में गाँव गली गली में।
देखो ये मारपीट करी गई है और देखो ये लठियां दी हैं।
हाँ। देख ले। और मैं अकेली परी माँ कौन ही है तू।
आपने बुजुर्ग महिला को भी देखा किस तरीके से उनके साथ वो घटना हुई। अब आपको मीडिया की खबरें दिखा देते हैं कि किस तरीके से आ, मीडिया की खबरें जो है dimani vidhan sabha सीट को उन्होंने कवर किया है, छापी है। देखिए, morena में मतदान के बीच गोलियां चली हैं, पथराव, लोग बोले कि मंत्री के दबाव में पुलिस प्रशासन निरंकुश रहा, वोटिंग से रोक रहे हैं। तो अपने आप में एक बड़ा सवाल है कि अगर भाजपा के Narendra Singh Tomar विकास के नाम पर जीत रहे हैं तो इस प्रकार की चीजें सामने क्यों आ रही है? क्योंकि साफ तौर पर आप देख सकते हैं, साफ लिखा है कि मंत्री के दबाव में पुलिस प्रशासन निरंकुश है। पुलिस प्रशासन वहां पर किसी भी तरह की कोई ऐसी कार्रवाई नहीं कर रहा कि मतदाता बेखौफ होकर के अपने मत का प्रयोग कर सके। ऐसे में सवाल उठता है कि Narendra Singh Tomar के जो लोग थे, कार्यकर्ता थे, वो मतदाताओं को डराने की कोशिश कर रहे थे और चुनाव आयोग क्या कर रहा था? क्या भोपाल में बैठा हुआ चुनाव आयोग केवल देख रहा था कि आखिर क्या हो रहा है वहां पर, क्या होने वाला है? अब तो कुछ आधा घंटा शेष है और पूरा मतदान हो जाएगा। यह खबर देखिए सेना के जवान की जो हमने आपको बताई कि मध्य प्रदेश में वोटिंग के बीच हिंसा, दिमनी में फिर मारपीट, पथराव, सेना के जवान समेत चार जख्मी हो गए। ऐसे में सवाल उठता है दोस्तों, क्या मध्य प्रदेश से भाजपा के जो भी नेता खड़े हुए उन्हें डर सता रहा है कि वो इस बार नहीं आने वाले हैं चुनाव में, उनकी सरकार नहीं आ रही है, वो हारने वाले हैं? इसी प्रकार की ये घटनाएं हो रही हैं, इसलिए घटनाएं हो रही हैं उनके कार्यकर्ताओं के द्वारा, उनके समर्थकों के द्वारा, उनके लोगों के द्वारा इस प्रकार की घटनाएं की जा रही हैं। वैसे दोस्तों आपका क्या मानना है, dimani vidhan sabha सीट पर कौन जीतने वाला है, कौन हारने वाला है और किसको सता रहा है हार का डर?
और इस प्रकार की जो घटनाएं हुई हैं मतदाताओं के साथ, आखिर ये क्यों नहीं रोकी जा सकी? क्या प्रशासन पर ऊपर से दबाव था? जिस प्रकार से गृह मंत्री अमित शाह ने शुरुआत में ही कहा था, आपको याद होगा, एक बयान दिया था उन्होंने अपनी चुनावी रैली के दौरान कि अधिकारियों को देख लीजिए, ध्यान में रख लीजिए, जो भी सपोर्ट ना करे उसे बाद में फिर ठीक से देखेंगे। क्या ये उसका प्रभाव था? इसीलिए अधिकारी डर गए और इस तरीके से जो है मतदाताओं के साथ अहित होता रहा। और dimani vidhan sabha सीट के अलावा आप मध्य प्रदेश के जिस जिले से भी इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, आप बताएं आपके यहाँ मतदान कैसा रहा? क्या आपके यहाँ भी हिंसात्मक घटनाएं हुई? आपके यहाँ भी वोटर्स को जो है प्रभावित करने की कोशिश की गई? आप जो भी सोचते हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk को सब्सक्राइब कीजिए और Saral Talk को अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो लाइक कीजिए। साथ ही साथ सबसे एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन के द्वारा जरूर सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। नमस्कार।